सो गाईज आज जम कंपेर करने वाले हैं TWS Air Burst को जो की OnePlus Nords Burst CE और Realme Burst Air 3 Neo इन दोनों Air Burst को आज में कंपेर करूँगा और इनके features, price और इन दोनों में से आपको कुन सा buy करना चाहिए सबी को आज जम इस वीडियो में cover करने वाले हैं तो वीडियो को end तक जरूर देखिएगा तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं OnePlus Nords Burst CE launch वाता 1 August 2022 को और Realme Burst Air 3 Neo launch वाता 27 July 2022 को बेटर लाइफ की बात करें तो OnePlus Nords Burst CE के Air Burst की बेटर लाइफ है 4.5 और इसमें इसके charging case की बेटर लाइफ है 20 और इसमें आपको fast charging भी देखने को मिल जाएगी अगर आप इसको 10 मिट चार्ज करते हैं तो इसमें आपको 81 मिनिट का प्लेबेक देखने को मिल जाएगा और इसमें charging time 1 to 2 hours का देखने को मिल सकता है और Realme Burst Air 3 Neo में इसके Air Burst की बेटर लाइफ है 7 hours की और इसमें इसके charging case की बेटर लाइफ है 30 hours की और इसमें भी आपको fast charging मिल जाएगी अगर आप इसको 10 मिट चार्ज करते हैं तो इसमें आपको 120 मिलीट का playback time देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको charging time 2 hours का मिल जाएगा गाईज माइक आपको दोनों में देखने को मिल जाएगे Alexa और Siri और other voice assistant तो ये भी दोनों में available है बिस ड्राइवर की बात करें तो OnePlus Nord Buds CE में आपको 13.4 mm के ड्राइवर मिल जाएगे और Realme Buds Air 3 Neo में आपको 10 mm के ड्राइवर मिल जाएगे Low latency तो OnePlus Nord Buds CE में आपको 94 mm के Low latency मिल जाएगी इसका gaming experience बहुत ही बेटर होने वाला है और Realme Buds Air 3 Neo में आपको 88 mm के Low latency मिल जाएगी इसमें भी gaming experience अच्छा होने वाला है हैंड सुरी static calls आपको दोनों मिल जाएगे Mono mode दोनों में available है noise cancellation तो OnePlus Nord Buds CE में आपको AI noise cancellation मिल जाएगा और Realme Buds Air 3 Neo में आपको AI ENC noise cancellation देखने को मिल जाएगा कलर की बात करें तो OnePlus Nord Buds CE में आपको टू कलर मिल जाएगे और Realme Buds Air 3 Neo में भी आपको टू कलर देखने को मिल जाएगे स्वेट एन वोटर प्रूफ तो वन फ्लस नॉर्ट बर्स ए में आपको IPX4 certified water resistance मिल जाएगा और रियली बर्स Air 3 नियो में आपको IPX5 certified water resistance देखने को मिल जाएगा Bluetooth connectivity तो दोनों में आपको Bluetooth की connectivity मिल जाएगी और दोनों में आपको Bluetooth V5.2 वर्जन देखने को मिल जाएगा audio codec आपको दोनों में सही मिलने वाले है SBC और ALC के audio codec दोनों में available है support तो दोने एर बर्स हर टाइप के phone में connect हो जाएगे touch control दोनों में available है warranty तो दोने एर बर्स में आपको 1 year की warranty मिल जाएगी अब बात करते हैं इनकी प्राइस की तो OnePlus Nords बर्स CE की प्राइस देखने रूपिस 2,299 और Realme Buds Air 3 नियो की प्राइस देखने रूपिस 1,999 अब बात करते हैं कि आपको इन दोनों में से कौन सा buy करना चाहिए तो guys मैं आपको दोनों इर बर्स रिकमेंड करूँगा क्योंकि दोनों की ही प्राइस के साफ से दोनों में फीचर्स बेटर हैं आप दोनों को consider कर सकते हैं link मैंने इनकी description box में दे रखी आप वहां से इनको check out कर सकते हैं I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो like कर दे and channel पर नहीं हो तो subscribe करना मत बुलिएगा तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना हिता मिलते हैं next video में